हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में बनाकर दिखाया हूँ Solder Remover Machine, जिसका यूज आप बहुत जगह कर सकते हो। जैसे कि आपके पास में इलेक्ट्रॉनिक वर्कशॉप है या आप घर में एलईडी बल्ब को रिपेयरिंग करते हो, उस वक्त इस मशीन को यूज कर सकते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसे बनाना बहुत सिंपल है, कोई ज़्यादा अमाउंट नहीं लगता है। सिर्फ आप इसे हंड्रेड रुपीज़ के अंदर में अपने घर पर बना सकते हो मेरे इस वीडियो को देखकर। तो चलो करते हैं इसका मेकिंग वीडियो शुरू। उससे पहले अगर कोई छोटा बच्चा इस वीडियो को देख रहा है तो प्लीज़ घर में वो मत ट्राई करना, किसी बड़े का हेल्प लेना। तो चलो करते हैं बिना किसी तरीके के वीडियो को शुरू।
सबसे पहले हमें बनाना है हीटिंग बेस, जिसके लिए मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ वन एम एम का मेटल प्लेट और यहाँ पर कुछ मार्किंग किया हूँ। शायद आपको इसे समझ में नहीं आएगा तो मैं आपको डायग्राम दिखा देता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा। इसके ऊपर मैं कुछ मार्किंग किया हूँ जो हमें कटिंग करना है, साथ में यहाँ पर होल करने के लिए निशान किया हूँ, तो हमें यहाँ पर होल करना है। तो यहाँ पर देख सकते हो मैं कटिंग कर लिया हूँ और साथ में यहाँ पर ड्रिलिंग भी कर लिया हूँ। अभी हमें इसे मोड़ना है। मोड़ने के लिए देख सकते हो चारों साइड में ग्राइंडर से इस तरीके से निशान मार रहा हूँ, जिसके तरीके से हमको ईजिली हो जाए इसे मोड़ने के लिए। और इसे हमें पूरा 90 डिग्री एंगल में मोड़ना है, जिस तरीके से मैं यहाँ पर मोड़ रहा हूँ सेम आपको इसी तरीके से कर लेना है। और हाँ गाइस, ये वाला सेट आपको कहाँ मिलेगा वो आपको बता देता हूँ। जहाँ पर आपको मेटल का जो बॉक्स वगैरह बनता है वहाँ पर आपको ईजिली मिल जाता है। और मैं जितना बड़ा यहाँ पर यूज किया हूँ गाइस, इसका जो प्राइस मुझे पड़ा था दस से पंद्रह रुपये में ये मुझे मिल गया था हमारा लोकल मार्केट में, ठीक है। आप भी ऐसे खरीद के लगा कर बना सकते हो, बहुत सिंपल है। इस वीडियो को एंड तक देखना, जिस तरीके से मैं यहाँ पर मोड़ रहा हूँ, जिस तरीके से शेप में इसे बना रहा हूँ, बिल्कुल आपको भी ऐसे बनाना है। आप गाइस देखो हमारा बन चुका है बेस। इस बॉडी को हीट करने के लिए मैं यहाँ पर यूज करूँगा सोल्डरिंग आयरन का एलिमेंट, और ये मेरे पास में 65 वाट का, अगर आपके पास में इससे कम वाट का हो तो इसे भी यूज कर सकते हो, लेकिन मेरे पास में था 65 वाट का, इसलिए मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ। और यहाँ पे देख सकते हो इसका सेंटर में यहाँ पर जॉइंट के निशान दिया गया है। हमें क्या करना है, इसे कट करके अलग कर लेना है। तो मैं यहाँ पर कटर से कट कर रहा हूँ, कटर से नहीं कट रहा था इसलिए मैं यहाँ पर कैंची का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आपके हिसाब से जिसमें आपको सुविधा हो सब कट कर सकते हो। और गई देख सकते हो ये हमारा दो हिस्सा में बट गया है। तो दिखाता हूँ, यहाँ पर एक था जो हमारा प्लेट में यहाँ पर कटिंग किया हूँ, ठीक है। आप हमें इसे और यहाँ पर देख सकते हो वेयर को वेयर यहाँ पर जॉइंट रखना है, खोलना नहीं है, सिर्फ हल्का से इसे खोलना है क्योंकि हमें इसे पूरा सीधा करके फ्लैट रखना है, इसलिए मैं यहाँ पर हल्का सा खोलूंगा इस वायर को, जिस तरीके से इस तरीके से हमारा रह जाए। और इसे क्या करना है ना, हमें इस प्लेट के पीछे साइड में कुछ इस तरीके से फिक्स करना है। और इन दोनों को टाइट करने के लिए मैं सेम प्लेट का एक इस तरीके से पीस को कट किया हूँ। तो यहाँ पर दिखा सकता हूँ, देख सकते हो कुछ इस तरीके से पीस मैं यहाँ पर कट किया हूँ। इससे जो हमारा पूरा टाइटली चाप के रखे, देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये हमारा यहाँ चाप के रखते हैं। और यहाँ पर हमें दो स्क्रू से इसे कस भी देना है जिससे हमारे पूरा टाइट होकर रह जाए।
आप गाइस देख सकते हो यहाँ पर मैं फिक्स कर लिया हूँ और टाइट भी इसे कर दिया हूँ। टाइट करने के लिए यहाँ पर देख सकते हो अलग से दो तीन पत्ती इसके अंदर मैं घुसाया हूँ जो हमारा मेटल का था। और गाइस यहाँ पर देख सकते हो इसका जो यहाँ पर जॉइंट जो था ये मैं उसे ऊपर साइड में रखा हूँ। अगर इसे पीछे साइड रखते हो तो मेटल से टकराएगा तो आपको करंट लग सकता है, इसलिए आपको ऊपर रखना है। और इसका जो दोनों इनपुट वायर देख सकते हो इसके साथ में हमें पहुँच दिया है जो हमें वायर को इसके साथ में टकराए ना। यहाँ पर देख सकते हो एक वाला इसमें देख सकते हो यहाँ पर फाका फाका दिखाई दे रहा है। आपको इसे टोटल फाका नहीं रखना है, पूरा अच्छी तरीके से इसे यहाँ पर रख कर टाइट कर लेना है, ठीक है। अगर टाइट नहीं करते हो तो अगर एक भी यहाँ पर टकराता है तो इससे करंट लग सकता है, ठीक है। प्रॉपर ध्यान रखते हुए आप इसे ये करना क्योंकि कोई भी इसका एक भी वायर हमारे मेटल के साथ में न टकराए।
तो इस तरीके से मैं मेटल का पीस कट किया हूँ। इसका भी आपको डायग्राम दिखा दूंगा जिससे आपको समझ में आ जाएगा मैं यहाँ पर कितना का लेकर इसे कट किया हूँ। और यहाँ पर दोनों साइड में दो होल किया हूँ। और गाइस ये देख सकते हो यहाँ पर कुछ मार्किंग किया हूँ। हमें यहाँ पर पूरा 90 डिग्री में इसे मोड़ लेना है क्योंकि मैं यहाँ पर बना रहा हूँ इसका लेग जो चारों कॉर्नर में मैं इसे फिट करने वाला हूँ।
आप गाइस देख सकते हो ये हमारा कंप्लीट हो गया इस तरीके से। अभी इसे फिक्स करने के लिए हमें बेस दरकार है, जिसके लिए देख सकते हो मैं एमडीएफ बोर्ड का एक पीस को कट किया हूँ। इसका जो यहाँ से लेके यहाँ लंग जो लंबाई है वो हमारा है 160 सिक्सटी mm और यहाँ से लेके यहाँ लंग जो हाइट है इसका वो हमारा है 120 mm। हमें यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स करना है। तो यहाँ पर चारों कॉर्नर हमें पहले चार होल करना है, उसके बाद हमें इसे फिक्स कर लेना है। अब गाइस देखो चारों कॉर्नर में चार स्क्रू से टाइट कर दिया हूँ। अब हमारे यहाँ पर चाहो तो कंप्लीट हो गया है प्रोजेक्ट। डायरेक्ट अगर हम लोग यहाँ पर करंट देते हैं तो ये हमारे वर्क करेगा, लेकिन मैं यहाँ पर एक स्विच का कनेक्शन देने वाला हूँ, साथ में एक इंडिकेटर, जिसके लिए यहाँ पर देख सकते हो लकड़ी का कुछ पीसेस को मैं यहाँ पर कटिंग किया हूँ। इसका पहले एक बॉक्स बना लेता हूँ, बाद में आपको बताऊंगा कि इसका कितना मेजरमेंट है। आप गाइस आपको बताता हूँ इसका मेजरमेंट कितना का मैं यहाँ पर कटिंग किया था। गाइस यहाँ से लेकर यहाँ का लंबाई जो हमारा है ये हमारा है 4.5 सेंटीमीटर और यहाँ से लेकर यहाँ लंग का जो दूरी है ये हमारा है 8 सेंटीमीटर। जो हमारा दो होल करने वाला हूँ, इधर होगा हमारा इनपुट का होल और इस साइड में हम लोग रखेंगे इसका आउटपुट का होल। ये देख सकते हो गाइस यहाँ पर एक होल किया हूँ जो हमारा इनपुट के लिए और इधर एक होल किया हूँ जो हमारा आउटपुट के लिए। यहाँ पर कटिंग एंड ड्रिलिंग का वीडियो नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि जो इंपॉर्टेंट वीडियो है उसी को ही आपको दिखा रहा हूँ, और ना आप तो वीडियो को देखते ही नहीं हो लॉन्ग वीडियो को। तो हमें यहाँ पर इसे चिपका लेना है, तो मैं भी यहाँ पर चिपकाऊंगा इस फेविकॉल से क्योंकि फेविकॉल से बहुत अच्छा चिपकता है, ठीक है। फटाक से मैं यहाँ पर चिपका लेता हूँ पहले इसे।
इसके अंदर हमें एक स्विच को फिट करना है, उसके बाद में इस इंडिकेटर को, इंडिकेटर के साथ में और भी हमारा रजिस्टर और यहाँ पर डायोड लगेगा, या हमें बाद में लगाएंगे। यहाँ पर एक पीसेस कट किया हूँ, यह हमारा एमडीएफ बोर्ड का फाइव एम एम का एमडीएफ बोर्ड यहाँ पर भी यूज किया हूँ। ये कुछ हमारा इस तरीके से हम लोग का यहाँ पर फिट करेंगे। उससे पहले यहाँ पर हमें पहले जो फिट करना है वो हमें इसे स्विच को फिट करना है। तो यहाँ से हम लोग स्विच को फिट करेंगे स्क्रू से। आप डायरेक्ट यहाँ पर ग्लूगन से चिपका सकते हो या फेविक्विक से चिपका सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ स्क्रू से, क्योंकि बाद में अगर कुछ भी इसके अंदर में ख़राब होता है तो मैं वापस इसे सही कर पाऊँ, इसलिए। इसके बाद मैं इस एलईडी को देखो, यहाँ पर मैं एक होल किया हूँ, इधर मैं इसे चिपका दूंगा। और हाँ गाइस, इसका मेजरमेंट का बात बोलूँ तो ये हमारा इधर से लेके इधर 4.5 सेंटीमीटर और यहाँ से लेके यहाँ लंका जो लंबाई है ये हमारा है 8 सेंटीमीटर। इसका जितना मेजरमेंट है सेम मेजरमेंट मैं यहाँ पर भी कटिंग किया हूँ। एलईडी के पॉजिटिव लेग के साथ में हमें करना है डायोड का कनेक्शन। डायोड का जो सिल्वर वाला पट्टी है वो हमें एलईडी के साइड में रखना है, जिस तरीके से मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। अभी मैं यहाँ पर इंडिकेटर बना रहा हूँ, सेम इसी तरीके आपको इंडिकेटर बना लेना है। एक कुछ इस तरीके से किया हूँ। इसके बाद में हमें लेना है एक हंड्रेड के का रजिस्टर, इसे हमें नेगेटिव के साथ में सोल्डरिंग या लपेट देना है। बाद में हमें सोल्डरिंग भी कर लेना है, जिसके मदद से ये ना निकले। आप यहाँ पे देख सकते हो मैं दोनों लेग में सोल्डरिंग भी कर लिया हूँ। अब हमें अलग अलग कर लेना है, टॉर्च ना हो इसकी वजह से। तो देख सकते हो यहाँ पर जो डायोड वाला जो लेग है इसे हमें कनेक्ट करना है स्विच के किसी भी एक पिन के साथ में। तो इस तरीके से हम लोग अभी नहीं टाइट करेंगे इसका स्क्रू को, क्योंकि यहाँ पर और एक भी वायर लगेगा। जस्ट मैं यहाँ पर से इस तरीके से मोड़ लेता हूँ, बाद में हम यहाँ पर फिट करेंगे और एक वायर। इनपुट कनेक्शन करने के लिए मैं यहाँ पर दो ब्लैक कलर का वायर यूज कर रहा हूँ। ये हमारा थोड़ा सा मोटा वायर लिया हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हमारा हीट सिंक जो है ना वाट का है, इसलिए यहाँ पर दो मोटा वायर लिया हूँ। इन दोनों वायर को हमें कनेक्शन करना है। एक वायर को हमें कनेक्शन करना है स्विच के दूसरे लेग के साथ में, और दूसरे वायर को जो कनेक्शन करना है हमें रजिस्टर के साथ में कनेक्शन करना है, क्योंकि हमें पावर देना है एलईडी को। ये जो एलईडी के साथ में जो कनेक्ट कर रहा हूँ ये हमारा न्यूट्रल पॉइंट रहेगा, और जिसके स्विच के साथ मैं जो किया हूँ वो हमारा फेज़ है। इसके बाद में हीट सिंक एलिमेंट का जो दो वायर जो था इसे हमें अंदर साइड में निकाल लेना है, जिस तरीके से मैं यहाँ पर निकाल रहा हूँ। और इसका जो पहुँच जो है ना वो जम्मा हटे ना, अगर पहुँच जब एक दूसरे से जब टकराएगा और वायर का जब खाली हो जाएगा तो यहाँ पर भी शॉर्ट सर्किट हो सकता है। बिल्कुल ध्यान में रखते हुए इसे आपको करना है। और इसका कनेक्शन सभी को मालूम है, एक वायर को हमें कनेक्शन करना है स्विच के साथ में। पहले मैं एक वायर को कनेक्शन करूंगा रजिस्टर के साथ में, जो हमारा न्यूट्रल पॉइंट रहेगा। उसके बाद मैं टेप से इसे कवर कर लेता हूं, क्योंकि यहाँ पर वायर के वायर टकराने की वजह से यहाँ पर शॉर्ट सर्किट हो सकता है। बिल्कुल ध्यान में रखते हुए हमें काम करना है, एक भी वायर यहाँ पर टकराए ना दूसरे वायर के साथ में। इसके बाद में दूसरा जो वायर जो बचा हुआ था हमारा जो एलिमेंट का, उसे हमें कनेक्शन करना है स्विच के साथ में।
यहाँ से हमारा सारा कुछ कनेक्शन खत्म हो चुका है। तो हमें क्या करना है ना, इस बॉक्स के अंदर में इसका ऊपर कवर को फिक्स कर लेना है।
जैसे कि गाइस देख सकते हो हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अभी हमें इसे टेस्ट करना है। तो गाइस यहाँ पर जो भी हमारा टेस्ट रहेगा वो पूरा रियल रहेगा, जिसके लिए यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास में एक टेम्परेचर मशीन है। अभी हमारा रूम का टेम्परेचर देख सकते हो 31.7 टेम्परेचर है। अभी मैं यहाँ पर इसे हीट करूँगा और इसका हीट कितना ज़्यादा बढ़ता है, कितना मिनट के अंदर में, सब कुछ वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चलो इसे हम लोग यहाँ पर पावर दे देते हैं और यहाँ से करता हूँ स्विच को ऑन और इधर से भी ऑन करता हूँ। तो आप गाइस यहाँ पे देख सकते हो इंडिकेटर यहाँ पर हमारा ऑन हो चुका है। तो ऑफ करके दिखाता हूँ आपको और उसके बाद मैं ऑन करके दिखाता हूँ। देख सकते हो यहाँ पर इंडिकेटर ऑन है, मतलब कि ये हमारा जो मशीन है ना वो ऑन हो चुका है। इसके बाद मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा टेस्टर लगा के दिखाता हूँ कि यहाँ पर करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो देख सकते हो यहाँ पर हल्का भी यहाँ पर नहीं आ रहा है, मतलब कि ये पूरा हमारा सेफ है, कहीं पर भी कनेक्शन हमारा लूज नहीं है। तो अभी आपको टेम्परेचर दिखाने वाला हूँ। तो अभी देख सकते हो, तो इसके ऊपर मैं रखता हूँ, देखते हैं धीरे धीरे कितना सेकेंड में कितना मिनट में ये बढ़ता है। तो देख सकते हो कितना तेज़ बढ़ता है हमारा, डायरेक्ट टू थर्टी एट हो चुका है, यहाँ पर फोर्टी वन। तो मैं इसके ऊपर मैं रख दिया हूँ, थोड़ा सा आपको इधर भी दिखा देता हूँ जिससे आपको यहाँ पर कंफ्यूज ना हो। ठीक है, देख सकते हो मैं कुछ यहाँ पर रखा हूँ इसका सेंसर को और ये आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर टेम्परेचर। देखते हैं एक मिनट के अंदर में कितना हीट होता है। जब तक ये यहाँ पर हीट होता है आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देख सकते हो ये मेरे पास में एक डीओबी प्लेट है, यहाँ पर एलईडी काफ़ी सारा एलईडी लगा है, इसे रिमूव करके दिखाऊंगा जिससे आपको पता लग जाएगा कि हमारा जो मशीन है ना एकदम पूरा वर्क करता है। ठीक है, वीडियो को एंड तक देखना और अब तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो। और यहाँ पे देख सकते हो 85, मतलब कि ये 100 क्रॉस बहुत जल्दी हो जाते हैं और ये कुछ देर भी नहीं लगता है। 65 वाट का हमारा एलिमेंट है जो काफ़ी हाई हिट कर देगा इसे। तो देख सकते हो वीडियो तो आपका सामने चल रहा है और साथ में यहाँ पर वीडियो को मैं फास्ट भी नहीं किया हूँ आपको दिखाने के लिए, जो सही है जो रियल है वो आपको दिखाता हूँ। देख सकते हो 106 सेल्सियस हो चुका है। तो अब मैं इसे हटाकर इसे हम लोग निकाल कर देखेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो ये ऊपर हो गया, मतलब कि ये हमारा 100 सेल्सियस का है तो इससे ऊपर हो गया, इसलिए यहाँ पर कुछ भी नहीं शो कर रहा है। और ये काफ़ी गई एकदम पूरा बहुत ज़्यादा हीट हो चुका है। तो अब हमें टेस्ट करना है इसे यहाँ पर रखकर, और थोड़ा सा आपको जूम भी करूँगा क्योंकि जूम नहीं करूँगा तो आपको पता नहीं लग पाएगा। ठीक है, मैं थोड़ा सा कैमरा को जूम कर लेता हूँ और आपको क्लियर दिखाता हूँ। आप ये देख सकते हो मैं यहाँ पर एक को उठा के देखता हूँ।
तो गाइस देख सकते हो इतना इजी आराम तरीके से निकलता है, मत पूछो गाइस, एकदम पूरा मक्खन के जैसा। जैसे कि हम लोग कुछ मतलब कि उठा रहे हैं ना, उसी तरीके से उठता है और फिट करूँगा तो बहुत जल्दी यहाँ पर बैठ भी जाता है। इस तरीके से सभी को आप यहाँ पर एलईडी को रिपेयर कर सकते हो, जिस तरीके से मैं यहाँ पर उठा रहा हूँ, बिल्कुल आप भी ऐसे कर सकते हो। देख सकते हो गाइस, पूरा आपके सामने यहाँ पर कोई यहाँ पर फेक नहीं है, ठीक है। आपको लग रहा होगा फेक, लेकिन गाइस यहाँ पर फेक नहीं है, एकदम पूरा रियल है। सभी को यहाँ पर हटा के दिखा देता हूँ कि कितना जल्दी, मतलब कि वीडियो को मैं टोटल फास्ट अब तक नहीं किया हूँ, ना मैं वीडियो को कटिंग किया हूँ, कुछ नहीं किया हूँ, पूरा आपको दिखा रहा हूँ। थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग हो जाए तो कोई बात नहीं, जिससे आपको पता लग सके कि मैं जो भी दिखा रहा हूँ रियल दिखा रहा हूँ, इसलिए। तो मैं इसे यहाँ पर हटा देता हूँ, हटा के एक बार नीचे ला के आपको दिखाता हूँ। आप गई देखो, मैंने सभी को हटा दिया हूँ, कितना अच्छा लगता है देखने में। इस तरीके से आप लोग मशीन को बनाकर अपने घर पर एलईडी को रिपेयर कर सकते हो। बनाना मतलब कि बहुत सिंपल था और इसमें कुछ ज़्यादा खर्च नहीं आएगा। मैं अगर बोलूँ तो मेरा जो टोटल खर्च इसमें आया एकदम पूरा सब कुछ मिलाकर हंड्रेड रुपीज़ में हमारा बन चुका है। आप भी अपने घर पर बना सकते हो। और इस कमेंट में मुझे बोलना कि ये वाला मशीन आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं है, ठीक है। लेकिन कोई भी छोटा बच्चे इसे मत घर में ट्राई करना, मत बनाना, ठीक है। किसी बड़े का हेल्प लेना, जैसे कि जो रिपेयरिंग वगैरह करते हैं उन लोगों का हेल्प लेना है आपको, ठीक है। तो यहीं पे करता हूँ वीडियो को एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट में बोलना मशीन हेल्पफुल है या नहीं है।